मुझे लगता है ई वी एम को गर्मी में लस्सी पिलाने की ज़रूरत थी या सत्तू पिलाना चाहिए था दूध में मिला के, क्योंकि इतना बड़ा पैसा भारत की सरकार चुनाव आयोग के माध्यम से ई वी एम खरीदने पर लगाती है और वो ई वी एम चुनाव तो कोई सर्दी और गर्मी देख के आएगा नहीं। अगर कहीं कोई सरकार गिर जाती है और दोबारा चुनाव कराना होता है तो वो कोई सर्दी और गर्मी बरसात का मौसम तो देखा नहीं जाएगा। तो ये पहले कभी इलेक्शन कमीशन ने ऐसा कोई खुलासा भी नहीं किया कि ये मशीनें गर्मी में काम नहीं कर पाएंगी। ये बड़ा हास्यास्पद है, इससे संदेह पैदा होता है। मुझे लगता है लू मशीनों को, ई वी एम को नहीं लगी है, लू इनके दिमाग को लगी है। ये लोग घबरा गए हैं। जिस तरह बाकी सारे विपक्षी दल लोकतंत्र की रक्षा के लिए, भारत के संविधान की रक्षा के लिए एकजुट हो रहे हैं,
सर, किन लोगों को लू, दिमाग को लू लगी है सर, आपको स्पष्ट करें सर इसे।
एकदम स्पष्ट है जो केंद्र में बैठी सरकार और उनके सभी साथी सहयोगी हैं, जो लोग बार बार भारत के संविधान के खिलाफ जाके काम करते हैं, जो लोग बार बार देश को तोड़ने की साजिश रचते हैं, जो बात राष्ट्रीयता की करते हैं लेकिन जाति और धर्म के दंगे कराते हैं, जिनके लिए जानवर की कीमत इंसान की जान से भी ज़्यादा हो गई है, जो लोग केवल संदेह मात्र पर किसी की हत्या कर देते हैं, तो ऐसे लोग ये इनके इन प्रकार किसी भी प्रकार से चुनाव को जीतना चाहते हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि वो साजिशन कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर कर रहे हैं जिससे वो लोग चुनाव जीत के सत्ता में बने रहें। तो दिमाग को उनके लू लगी है। मैं समझता हूँ प्रजातंत्र के अंदर हार जीत होती रहती है, लोगों को ईमानदारी से चुनाव लड़ना चाहिए और इलेक्शन कमीशन को विश्वस्तता बनाए रखनी चाहिए और उनको ईमानदारी से चुनाव करवाना चाहिए।
सर, अभी दो अप्रैल को पूरा भारत बंद रहा। जो Bahujan Smaj के लोग थे, दलित समाज के लोग थे, वो किसी न किसी तरीके से परेशान थे और सदियों से परेशान होते आ रहे हैं। तो उन्होंने एक छोटा सा आंदोलन किया दो अप्रैल को, और उस अप्रैल के अंदर जिन्होंने कोई भी किसी तरह का उल्लंघन नहीं करा और एक शांतिपूर्वक जो धरना प्रदर्शन था उनको बंद किया गया लड़कों को, और टारगेट बनाया गया अट्ठारह साल से लेकर चौबीस साल तक के बच्चों को जो स्टडी कर रहे हैं। तो ये क्या मानसिकता रही सर?
एक्चुअली ये मानसिकता को समझने की ज़रूरत है। इसको समझने के लिए आपको चार हज़ार साल पीछे जाना पड़ेगा। क्योंकि जब लगभग चार हज़ार साल पहले आर्य लोग भारत में आए, उन्होंने सनातन धर्म की उत्पत्ति की, उन्होंने पूरे समाज को चार वर्णों में बांट दिया, उन्होंने जातियों का निर्माण किया। और आज चार हज़ार साल के बाद जो लोग लगातार चार हज़ार साल उनके गुलाम रहे, वो लोग आज अपना हक मांगने लगे हैं और दो अप्रैल को इतनी बड़ी मात्रा में पूरे भारत को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की S C S T Prevention of Atrocities Act के ऊपर आई जजमेंट के खिलाफ जो उन्होंने रोष प्रकट किया, उससे ये लोग घबरा गए। इनको लगने लगा है कि अगर इसी तरीके से ये लोग एकजुट हो जाएंगे, जिन लोगों को उन्होंने छोटी छोटी जातियों में बांटा था वो सारी जातियाँ इकट्ठे होकर अपना हक मांगने के लिए रोड पे आएंगी, उससे ये लोग घबरा गए हैं। इसीलिए उस पूरे समाज को प्रताड़ित करने के लिए, उसका मनोबल तोड़ने के लिए उस समाज के युवाओं पे झूठे मुकदमे बनाकर ये लोग जेलों में डाल रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इसमें सफल नहीं होंगे। ये हमारे युवाओं को जेल में तो डाल सकते हैं, हमारे युवाओं पे झूठे मुकदमे बना सकते हैं, हमें तरह तरह की प्रताड़ना दे सकते हैं, हमारे ऊपर तरह तरह के शोषण कर सकते हैं, लेकिन अब हमारा समाज दोबारा से गुलाम बनने के लिए तैयार नहीं है। और मैं समझता हूँ जितना ज़्यादा ये हमें क्रस करेंगे, जितना ज़्यादा हमें प्रताड़ित करेंगे, उतना ही ज़्यादा हमारा आंदोलन तेज़ होगा। और ये जो आज़ादी की जो लो जली है, जो बाबा साहेब ने जिस जिस मिसाल को जलाया था, उस मिसाल को हमारे समाज के लोग अपनी विद्वता से, अपनी योग्यता से, अपने खून से उसको सींचने का काम कर रहे हैं। अब ये मिसाल मसाल जो बुझने वाली नहीं है।
सर, आप एक अम्बेडकरवादी भी हैं और अम्बेडकर को बहुत अच्छे से आपने पढ़ा है और देखा है, और उसके बावजूद आप जो कार्य कर रहे हैं, आप निष्पक्ष बोलते हैं और अच्छा बोलते हैं, तो जो आपका काम है, जिस काम को आप कर रहे हैं, कुछ लोग आपके कामों की अवहेलना कर रहे हैं। मैं सीधा सीधा कह दूं, अभी छब्बीस तारीख को जो एक यमुना पार्क के अंदर एक सफल प्रोग्राम था जी टी बी हॉस्पिटल के अंदर, उसके अंदर एक आप मंत्री भी हैं, आपकी विधानसभा भी लगती है, विधायक भी वहाँ के, लेकिन हॉस्पिटल का जो जी टी बी हॉस्पिटल के जो एम एस हैं, ना तो आपको सी ऑफ करने आए, ना ही आपका welcome करने आए, तो ये क्या है?
जी,
और वहाँ उन्होंने एम एस ने लोगों को आने से रोका और उनको ये कहा कि जो भी इस प्रोग्राम में जाएगा उसको हम म्यू देंगे। क्या कहना है आपका, और उस संबंध में आप क्या कार्रवाई करेंगे?
पहली बात तो मेरे पास मेरे फ़ोन में मैसेज आया हुआ है जिसमें उसने अपना आप को आउट ऑफ स्टेशन बताया और सॉरी बोला। उसने कहा मेरे को मौका था लेकिन मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, मैं आपके बीच नहीं रह पाऊँगा, मुझे इस बात का दुख है। तो पहली बात तो जहाँ तक कार्रवाई की है, जब उसने टाइम प्रोग्राम से पहले ही मैसेज दे के अपने को आउट ऑफ स्टेशन बताया कि क्या मजबूरी होगा वो जाने, लेकिन ऐसी कोई सूचना मुझे अभी तक नहीं मिली कि उसने आने आने से लोगों को रोका हो, धमकाया हो। लेकिन फिर भी मैं एक बात कहूँगा, जो लोग बाबा साहेब के मिशन को जानते और मानते हैं, जो बाबा साहेब के आंदोलन को चला रहे हैं, वो लोग किसी भी प्रकार के इसे किसी से डरने वाले लोग नहीं हैं। वो लोग तो प्रोग्राम में शामिल होंगे ही होंगे। दूसरी बात, भारत का संविधान इस बात की इजाज़त देता है, सी सी एस कंडक्ट रूल भी किसी एम्प्लॉई को इस बात के लिए मना नहीं करते कि वो किसी सामाजिक प्रोग्राम के फंक्शन को अटेंड करे।
तो मुझे नहीं लगता कि कोई इसमें दिक्कत वाली बात हो। लेकिन अगर कोई एम एस इस तरह को धमकाता है या लोगों को सामाजिक प्रोग्राम में अटेंड करने से रोकता है तो उनको उसकी शिकायत करनी चाहिए, और अगर शिकायत हमारे पास आएगी तो निश्चित तौर पे उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
क्योंकि सर पूरे हॉस्पिटल में और जो वातावरण है वही यही बना हुआ है, क्योंकि लोग सामने नहीं कहते, वो अधिकारी हैं जो और जो कर्मचारी हैं वो उनके सामने बोल नहीं पाते। सब में यही एक माहौल बना हुआ है कि एम एस ने जानबूझ कर धमकाया गया और लोगों का जैसे स्टेटमेंट है, कह रहे हम डायरेक्ट नहीं बोल पाएंगे, लेकिन ये हमारे साथ इस तरीके की लॉबी पैदा हुई है।
देखिए, उस प्रोग्राम में मैं था, माननीय मुख्यमंत्री जी भी आए थे और बहुत बड़ी मात्रा में उसमें जी टी वी का स्टाफ था, इसलिए उस बात को तो मानना मेरे लिए बड़ा मुश्किल है कि उसने आने से रोका हो। लेकिन अगर कोई कंप्लेंट नहीं आएगी ऐसी कि कोई रोक रहा है या धमका रहा है, तो बिना कंप्लेंट के मुझे नहीं लगता कोई हम लोग कार्रवाई कर पाएंगे। और वो भी ऐसी स्थिति में जब वहाँ पे सर, सरकारी कर्मचारी अधिकारी बड़ी मात्रा में उपस्थित रहे हैं।
सर एक सवाल था
हाँ ठीक है, ओके, यस
सर, जैसे दो अप्रैल के बारे में आप बता रहे थे, एक तो सर दो अप्रैल को जैसे समाज के लगभग देश के हर कोने से दलित साथ आए, उन्होंने दो दो तारीख का आंदोलन किया, बट कहीं भी फिर भी समाज के लोगों, खासतौर से दलित वर्ग को लगता है कि जिस तरीके से दलितों में एकता हुई पर उस तरीके से दलित नेताओं में एकता नहीं हो पाई, तो उसमें वो थोड़ा उनको अभी भी रोष है, तो इसमें आप कैसे देखते हैं, क्या उनका रोष जायज़ है?
देखिए, पहली बात तो ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ अलग अलग देश में बहुत सारी हैं, सैकड़ों पार्टियां, वो पार्टियां चलेंगी और सभी पार्टी के अंदर सभी जाति धर्म के लोग उसमें हैं और वो रहेंगे। वो कभी एकजुट का कोई सवाल नहीं है, क्योंकि वो अपने अपनी पार्टी चलाने, उनके अपने अपने एजेंडे हैं, अपने अपने ऑब्जेक्ट्स हैं। हाँ, लेकिन एक बात है, जहाँ समाज का उत्पीड़न होता है वहाँ जो इस हमारे समाज से जुड़े लोग हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी में क्यों ना हो, ऐसे कॉमन एजेंडे पे सबको एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए। क्योंकि जुल्म अगर समाज का होता है और समाज को वो लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपनी अपनी पार्टियों में, तो ऐसे मुद्दे पर अगर वो लोग रोड पे नहीं आते, एक मंच पे नहीं आते, एकजुट नहीं होते, अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं करते, तो ये तो एक तरीके सीधा सीधा समाज के साथ धोखा है और ऐसे लोगों को समाज कभी माफ़ नहीं करेगा। जो एक तरफ समाज मरता रहे, समाज जुल्म झेलता रहे और वो चुप अपनी पार्टी में चुप लगाए रहे, बोले भी ना, तो ये तो अन्याय है। वो समाज के साथ सीधा सीधा धोखा है और मैं समझता हूँ ऐसे लोगों को समाज खुद इग्नोर कर देगा।
जी सर। अभी हाल ही में अगर आप आ, कल की बात की जाए तो इस वर्तमान सरकार के कानून मंत्री श्री श्री रवि शंकर जी, क्या नाम उनका, रविशंकर जी कानून मंत्री जो है, उन्होंने भारतीय संविधान को हिंदू का एक ग्रंथ बताने की कोशिश की गई है कि उसमें आ, देखा जाए तो आ, श्री राम को संलग्न किया गया, उसमें गीता के उपदेश को संलग्न किया गया, इसके अलावा और कई धर्मों को संलग्न किया गया।
रविशंकर कानून मंत्री आप।
लेकिन जहाँ बाबा साहब की अगर बात की जाती है, समता, समानता, बंधुता, न्याय की बात की जाती है, आप लोग के एक स्टूडेंट भी रहे, आपने प्रैक्टिस भी किया है कोर्ट के अंदर, तो इस विषय में क्या कहना चाहिए? कॉन्स्टिट्यूशन हिंदू धर्म से संबंधित एक ग्रंथ है या दस्तावेज है, या भारतीय संविधान की समता, समानता, बंधुता, न्याय का एक दस्तावेज है?
देखिए, भारत के संविधान की प्रस्तावना पढ़ लीजिए, पूरा पूरा चैप्टर अपना क्लियर हो जाता है, पूरा संविधान की भावना अपना आप क्लियर हो जाती है।
जी जी जी
और भारतीय संविधान किसी जाति और धर्म विशेष से बंधा नहीं है।
जी
भारत का संविधान पूरे विश्व के संविधानों को पढ़ने के बाद डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन में पूरा किया और अलग अलग देशों से अलग अलग खूबसूरत चीज़ें इकट्ठी करके और भारत की परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए एक ऐसा खूबसूरत संविधान दिया है जो विश्व में सर्वश्रेष्ठ संविधान है।
जी जी हम्म हम्म हम्म
और संविधान कहीं भी किसी जाति धर्म से बांधा हुआ नहीं है, लेकिन ये बीजेपी के लोगों की एक खूबसूरती कही है कि इस इस चीज़ में वो माहिर हैं कि वो किसी चीज़ को भी हिंदुत्व का कलर दे देते हैं तो वो देते रहें, लेकिन सच सच रहेगा।
जी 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 हाँ हाँ जी जी
भारत का संविधान सभी लोगों को, सभी जाति धर्म के लोगों को क्षेत्र भाषा के बिना किसी क्षेत्र भाषा या जाति धर्म के पक्षपात के सबको साथ लेके आगे बढ़ने का अवसर प्रदान करता है।
हम्म
तो मैं समझता हूँ इससे खूबसूरत संविधान पूरी दुनिया में कोई होगा नहीं।
रविशंकर जी उसके अंदर पेज पलट पलट के दिखा रहे हैं कि इसमें अर्जुन ने ये कहा, राम ने ये कहा। सर ये क्या संविधान कितने प्रकार का संविधान है?
संविधान एक ही है, तो वो इंटरप्रिटेशन कानून की हो सकती है, उसकी तो सुप्रीम कोर्ट भी इजाज़त देता है और भारत का संविधान भी इजाज़त देता है।
जी हम्म हम्म
लेकिन ये जो अलग अलग तरीके से इसको रिलीजन रिलीजियस कलर देने की कोशिश अगर भारतीय जनता पार्टी के नेता कर रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं और इससे बिल्कुल भी हमारे देश के संविधान पर कोई असर होने वाला नहीं है, क्योंकि वो संविधान बना इस तरीके का है कि उस पर जाति और धर्म का कलर कभी नहीं चढ़ सकता।
जी जी सर एक छोटा सा सवाल, अभी जो है सोशल मीडिया में एक जॉब चल रहा है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ। वो जॉब किस तरीके से कि अभी देखा जाए तो हाल ही पिछली उत्तर प्रदेश की कुछ सरकारें रही, किसी ने तीन सौ दो किलोमीटर का रोड का निर्माण किया तो किसी ने दो सौ किलोमीटर के रोड का निर्माण किया, लेकिन अभी हाल ही में चार दिन पहले एक नौ किलोमीटर रोड का उद्घाटन किया जिसमें करोड़ों रुपए लगा के इस वर्तमान सरकार ने उसकी वाहवाही लूटने का काम किया। तो एक जॉब चल रहा है, तो इस विषय में आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग और विशेष रूप से मोदी जी तथ्यों को तोड़ मोड़ के पेश करने में माहिर हैं और छोटे से छोटे घटना को बहुत बड़ी बना के वो अपने पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने में माहिर हैं।
जी जी जी
अदरवाइज़ तो वैसे देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
जी
उन्होंने आचार संहिता का एक तरीके से सीधा सीधा उल्लंघन है।
जी जी आप सही कह रहे हैं
जहां उन्होंने प्रोग्राम किया उसके एकदम सामने लोकसभा का चुनाव हो रहा है और अगले दिन चुनाव होना, एक दिन पहले इस तरह का राजनीतिक आयोजन करना, ये रोड के उद्घाटन मात्र में, तो ये नौटंकी से अलग कुछ नहीं है और ये वोटों को प्रभावित करने की कोशिश की गई है।
जी हाँ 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 जी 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 जी
मैं तो निवेदन करूंगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कि वो तुरंत इसको इस पर संज्ञान लें और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें।
हाँ हाँ सर एक छोटा सा सवाल और मैं आपसे जानना चाहूँगा अभी देखा जाए जो वर्तमान वर्तमान सरकार है, पिछले चार सालों में देखा जाए तो शोषित पीड़ित वंचित समाज के लिए ये जहर के समान साबित हो रही है और ये समाज इससे करता जा रहा है, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि शोषित पीड़ित वंचित समाज इस पार्टी के साथ जुड़ जाए, इसको वोट के रूप में कन्वर्ट हो जाए। तो क्या आपका मानना है कि दो हज़ार उन्नीस में ये वंचित समाज इस पार्टी के साथ जुड़ेगा या अलग रहेगा?
मुझे लगता है कि मोदी जी की पार्टी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में दो सौ से नीचे चली जाएगी।
जी।
सत्ता में आने का दोबारा ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा, क्योंकि अब हमारे देश के लोग बहुत समझदार हो गए हैं और ये हमारे देश के लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन देश के लोग बहुत समझदार हैं, अच्छे से सोचने लगे हैं।
हाँ हाँ जी। हम्म हम्म
हाँ, एक संदेह ज़रूर है जो काफ़ी लोगों से सुनने को मिलता है और सोशल मीडिया पे भी देखने को मिलता है कि जैसे जैसे दो हज़ार उन्नीस का चुनाव आएगा वैसे वैसे बीजेपी के लोग जाति और धर्म के नाम पे दंगे करवा सकते हैं और भारत की सीमाओं पे पाकिस्तान जैसे देशों से युद्ध भी करा सकते हैं अपने पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए।
जी हम्म जी। हाँ हाँ जी जी। हम्म
ऐसी बातें लोगों से बार बार सुनने को मिल रही हैं। तो लेकिन जिस तरह हुआ है घटनाक्रम शुरू और जिस तरह की पोस्ट बड़ी तेज़ी से भारतीय जनता पार्टी के I T cell के लोग डालने शुरू कर चुके हैं, उस हिसाब से कुछ भी हो सकता है।
हाँ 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 जी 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 हम्म
लेकिन लोग जागरूक हैं देश के, अब मुझे लगता है वो चाल में इस झांसे में आने वाले नहीं हैं।
सर, बीजेपी का एजेंडा है कि और जो बीजेपी के जो पदाधिकारी हैं, जो लीडर हैं, उन्होंने कहा है दलितों के साथ हाथ मिलाइए, दलितों के घर में जाके खाना खाइए।
हमारे लोग मूर्ख थोड़ी ना है कि हाथ मिलाने और खाना खाने से किसी के झांसे में आ जाएंगे।
जी।
और अगर कोई ऐसा सोचता है तो वो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर रहा है।
जी जी।
समाज के लोग किसी के साथ खाना खाने से, हाथ मिलाने से अब झांसे में आने वाले नहीं हैं। वो लोग जागरूक हो चुके हैं कि हाँ, ये लोग हमारे साथ खाना तो खाते हैं, हाथ भी मिलाते हैं, शादी ब्याह में बुला लेते हैं, रोटी बेटी का रिश्ता कब करेंगे?
हम्म हम्म जी।
अपनी बेटियां हमें दें और हमारी बेटियां ये लें। इस इस चीज़ के लिए जिस दिन ये तैयार हो जाएं उस दिन लगेगा कि हाँ, ये सच्चे दिल से हमारे साथ जुड़ना शुरू हो गए। लेकिन अभी तो सब दिखावा चल रहा है और दिखावे को हमारे लोग पसंद नहीं करते, बहुत जल्दी भांप लेते हैं।
सर एक क्वेश्चन है, जैसे कि आज कुछ दिन पहले कोबरा पोस्ट का दिखाया था कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पैसे लेके हिंदुत्व का प्रचार करती है और फिर बीजेपी को वोट देने के लिए प्रोत्साहित करती है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया?
सर हाँ बोलिए।
Electronic media.
ये भारतीय जनता पार्टी की असली सच्चाई है जो कोबरा पोस्ट ने दिखाई। भारत का मीडिया बहुत बड़ी मात्रा में बिक चुका है, जो बीजेपी के इशारे पे पैसे लेके काम करता है, इस पोस्ट से ऐसा प्रतीत होता है। तो ये पोस्ट जो आई है, कोबरा पोस्ट ने जो खुलासा किया है, उस खुलासे को इग्नोर करना देश के लिए बड़ा खतरनाक साबित होगा। मैं समझता हूँ समाज के लोगों को जागरूक होना चाहिए और सब लोग समाज को जागरूक करें, जा जा के हमारी संस्थाएं जागरूक करें, सभी पार्टियां जागरूक करें वो इस सच को समझे कि जो कोबरा पोस्ट ने खुलासा किया वो गलत नहीं है, बिल्कुल उसी तरह का वातावरण दिख रहा है कि किस तरीके से छोटी छोटी बात को लेके एक मीडिया चैनल्स घंटों तक पूरे पूरे दिन दिखाते हैं, लेकिन हमारे लोगों की हत्याएं होती हैं, हमारे युवाओं को झूठे केस बना के जेल में डाल दिया, उसको तो मीडिया ने एक दिन भी नहीं चलाया।
जी। जी।
तो इसका मतलब यह कि मीडिया सच तो नहीं चला रहा है।
जी जी।
मीडिया तो ऐसा लगता है जैसे एक एक पहले से एजेंडा तय हो चुका है, उस एजेंडे पे काम कर रहा है। तो को, कोबरा पोस्ट के खुलासे को सच मानते हुए मैं तो देशवासियों से निवेदन करूंगा और अपने समाज के लोगों से, संस्थाओं से निवेदन करूंगा कि उस समाज को जागरूक करें कि कोई भी इनके झांसे में ना आए।
जी जी
और ये जो मीडिया पे दिखाएंगे उसको यही सोच के देखें झूठ चला रहे हैं, उस चैनल को बंद कर दें। और जो अच्छे चैनल हैं जैसे एन डी टी वी है जो सच दिखाता है, जो लोगों के रोज़गार नहीं मिल रहे हैं, रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो रहे हैं या लोगों पर अलग अलग प्रकार के जुल्म हो रहे हैं, तो इस इस सच को जिनको धमकियां भी मिल रही हैं जान से मारने की, उसके बाद भी निडरतापूर्वक सच दिखाने का प्रयास जारी रखे हुए ऐसे चैनल को देखें।
जी
और जो चैनल्स बिक चुके हैं, जो भारतीय जनता पार्टी का गुणगान करने में लगे रहते हैं, ऐसे चैनल्स को ना देखें। ये अपील मैं अपने समाज के लोगों से, देशवासियों से करता हूँ।
सर, जैसे कि अभी मीडिया की बात चल रही तो एक आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो मनुवादी मीडिया है उसने अभी जैसे कि कर्नाटक के चुनाव में वहाँ के राज्यपाल ने एक मनुवादी मानसिकता का परिचय दिया, उसी तरीके से आनंदीबेन पटेल जो पूर्व मुख्यमंत्री गुजरात की रही हैं, अभी मध्य प्रदेश के अंदर पूरे आई ए एस लॉबी को इकट्ठा करके उन्होंने रनवे पर ही उन लोगों को धमकाने की कोशिश की कि इन लोगों को बोला गया है कि भाई आप जो है बीजेपी के लिए सपोर्ट के लिए, वोट के लिए लोगों को तैयार कीजिए। तो वो इस मनुवादी मीडिया ने नहीं दिखा, लेकिन सोशल मीडिया उसको बड़ी तेजी से दिखा रही दिखा रही है। तो आप क्या कहना चाहते हैं इस मनुवादी मीडिया के खिलाफ और इस राज्यपाल के खिलाफ जो है?
सोशल मीडिया।
मैं तो आ, सोशल मीडिया के लिए धन्यवाद करना चाहूँगा कि कम से कम उसके माध्यम से सच सामने आ रहा है।
जी।
ये उनकी आदत है, ये हमें पहले से पता है, लेकिन हमें जागरूक होना है, ये हमारी जिम्मेदारी है।
जी जी। जी जी।
हमें अपने लोगों को जागरूक करना है, हमारी जिम्मेदारी है।
जी।
हमारे लोगों को सच समझाना है, ये हमारे सोशल मीडिया की, हमारे संगठनों की जिम्मेदारी है।
हाँ हाँ।
हम सब मिल के अपने लोगों को जागरूक करेंगे, सोशल मीडिया पे ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव होंगे, इस तरह के खुलासे को ज़्यादा से ज़्यादा जनता तक पहुँचाएंगे, तो हम दो हज़ार उन्नीस को निसंदेह मोदी जी और उनकी पार्टी को सत्ता से बाहर कर पाएंगे।
सर, चलते चलते आखिरी सवाल, आप समाज कल्याण कल्याण मंत्री के पद पे delhi सरकार में कार्यरत है और मुझे लगता है कि आपके delhi के अंदर ही लाखों लोगों की भीड़ आपको चाहने वाली है और आपके चाहने वाले लोग आपसे क्या उम्मीद रखते हैं ये भी आपको जानकारी होगी, लेकिन हम अपने चैनल के माध्यम से चाहते हैं कि उनके लिए क्या संदेश है, चलते चलते वो एक थोड़ा सा हमें और बता दीजिए।
एक्चुअली मैं सरकार के अंदर बतौर मंत्री रहते हुए मैं रात दिन ये सोचता रहता हूँ कि समाज के विकास की क्या क्या योजना मैं बना के लागू कर सकता हूँ, तो उसी पे मैं काम कर रहा हूँ।
जी। जी। जी जी।
जैसे एक योजना हमने शुरू की थी, जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना, ताकि हमारे गरीब बच्चे जो बड़े बड़े ख्वाब देखते हैं लेकिन कोचिंग का पैसा ना होने की वजह से वो अपने ख्वाब को पूरा नहीं कर पाते थे, तो उस योजना को बना के हमने लागू किया।
हाँ हाँ। जी जी। जी सही कह रहे हैं आप।
इस साल उसमें हम पाँच हज़ार एडमिशन कर रहे हैं।
हम्म, जी।
उसी प्रकार पहले कई ऐसी घटनाएं आई जहाँ सीवर के अंदर हमारे समाज के सफाई कर्मचारी अपनी जान गंवा चुके हैं।
जी।
तो हमने तब संकल्प लिया था कि आने वाले समय में हम अपने लोगों को सीवर में जान नहीं देने देंगे और इसको मैकेनाइज तरीके से सीवर साफ करने का काम हम शुरू करेंगे।
जी।
उस पर हमें सफलता मिली है, जिस पे हमारे उच्च न्यायालय से भी हमें मदद मिली, हमें नेशनल सफाई कर्मचारी आयोग से भी मदद मिली, हमें delhi सरकार के एस एस टी डिपार्टमेंट जो मेरे अधीन आता है उससे भी मदद मिली और समाज के लोगों से भी मदद मिली, delhi जल बोर्ड से भी हमें मदद मिली।
जी। हम्म हम्म। जी। जी। जी जी।
आज हम वो टेंडर हो चुका है जिसमें दो सौ मशीनें खरीदी जा रही हैं जो सीवर सफाई करने का काम करेंगी और गार्बेज को उठाने का काम करेंगी, और वो टेंडर्स में प्राथमिकता जो सफाई कर्मचारियों को देने का काम हुआ है।
जी।
तो मैं समझता हूँ आने वाले समय में दो सौ मशीनों के मालिक वो सफाई कर्मचारी बनेंगे जो लोग अपनी जान गंवाते थे।
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म।
ये एजेंडा हमारा जो हमारे ख्वाब में था, सपने में था, अब वो साकार हो रहा है, क्योंकि वो टेंडर हो चुके हैं और लोग उसको अप्लाई कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
मैं समझता हूँ उन लोगों को वो उनका हक मिलेगा। तो ये दूसरी हमारी सफलता होगी।
जी जी।
और तीसरी सफलता पर हम काम कर रहे हैं कि जो लोग वजीफ़े के लिए अप्लाई करते हैं स्कॉलरशिप तरह तरह की, लेकिन स्कॉलरशिप कई कई बार कई कई साल तक डिले होती थी, उस पर हमारा काम बड़ी तेज़ी से चल रहा है।
हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म।
और मुझे लगता है आने वाले समय में हम लोग हर साल की स्कॉलरशिप को अप्रैल के महीने तक अदा करने में सक्षम हो जाएंगे।
जी
इसी तरह की और भी बहुत सारी योजना है। तो जैसे जैसे मैं अपना माइंड लगाता रहता हूँ क्या क्या कर सकता हूँ समाज के लिए, और भी समाज के लोगों से राय लेता हूँ, संगठनों से राय लेता हूँ।
जी
आपके पास भी कोई अच्छी राय हो तो दीजिएगा, ताकि हम अपने विभाग के माध्यम से उसको लागू कर सकें।
जी जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.
अच्छा सर, जो सेकंड वाली स्कीम थी ये वो डिक्की डिक्की भी इसमें शामिल है?
दिक्की शामिल है उसमें, उनकी मदद हमने ली है।
अच्छा, डिक्की, जल बोर्ड, ये सभी लोग शामिल। अच्छा अच्छा, एक तरह से वो भी पार्ट में। अच्छा सर, जैसे ये दो अप्रैल के बारे में एक सवाल और रह गया था, खासतौर से जैसे पिछले हफ्ते ही हम लोग मेरठ गए थे, वहाँ मृतकों की फैमिली से मिल के आए और वहाँ लॉयरों से मिल के आए, तो वहाँ पे माहौल अभी भी काफ़ी दहशत वाला है। खासतौर से मृतक के परिवार बोल रहे हैं कि भाई अभी अभी भी हमें डर रहे हैं, सारे लोग पकड़े नहीं गए हैं, कुछ केसों में तो बिल्कुल भी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। और अगर वकीलों से मिलके बोल रहे हैं हमें कचहरी में खुलेआम प्रैक्टिस भी करने नहीं दिया जा रहा है, अगर हम क्या कहते हैं दलितों के केस लड़ रहे हैं, तो क्या इस इस तरह से अगर देखा जाए तो क्या दलितों के लिए अब संविधान का भी सहारा नहीं छोड़ा मनुवादियों ने?
नहीं, संविधान का सहारा है, संविधान है तो हम हैं, तभी हम सुरक्षित भी हैं और तभी हमारे लिए कोई संभावनाएं भी हैं। अदरवाइज तो ये मनुस्मृति को वापस ला के भारत के संविधान को ख़त्म करने की पूरी साजिश रच रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है देशवासी इसके लिए तैयार नहीं है और हमारे लोग जितना उत्पीड़न हमारे लोगों का किया जाएगा उतना ही हमारे लोग और ज़्यादा प्रबलता से और मजबूती के साथ इस लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार होंगे। तो मुझे पूरी आशा है कि ये सब तो झेलना पड़ेगा। देखिए, अगर समाज को पूरी आज़ादी चाहिए और पूरा सम्मान वापस चाहिए, स्वाभिमान हमें सुरक्षित रखना है, तो ये सब जुल्म झेल के ही हम लोग आगे बढ़ पाएंगे। Thank you, शुक्रिया।